नमस्कार, आज हम छठी कक्षा की हिंदी की पाठ्य पुस्तक मल्हार के पाठ छः मेरी माँ को पढ़ेंगे। यह एक आत्मकथा है जो राम प्रसाद बिस्मिल जी द्वारा लिखी गई है। इसमें उन्होंने अपने जीवन की एक कथा का वर्णन किया है। तो आइए इस पाठ को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने वीडियो को पूरा देखना है और यदि वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। डियर स्टूडेंट्स, चैनल पर आपको सभी सब्जेक्ट्स के वीडियोस मिल जाएंगे। इसके लिए आप प्लेलिस्ट या डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं, पाठ छः मेरी माँ। श्री राम प्रसाद बिस्मिल बड़े होनहार नौजवान थे, गजब के शायर थे, देखने में भी बहुत सुंदर थे, योग्य बहुत थे। जानने वाले कहते हैं कि यदि किसी और जगह या किसी और देश या किसी और समय पैदा हुए होते तो सेनाध्यक्ष बनते, यानी सेना के अध्यक्ष बनते। यह कहना है हमारे देश के प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी भगत सिंह का बिस्मिल के बारे में। तो किसने कहा था ये उनके बारे में? भगत सिंह जी ने, ठीक है, कि यदि वो किसी और जगह या किसी और देश या किसी और समय पैदा हुए होते तो सेनाध्यक्ष बनते। राम प्रसाद बिस्मिल का जन्म जब हुआ उस समय भारत पर अंग्रेजों का आधिपत्य था, यानी कि आधिपत्य यानी कि अधिकार, कब्जा, ठीक है। बिस्मिल छोटी सी आयु से ही भारत की स्वतंत्रता के लिए अंग्रेज अंग्रेजों से लड़ते रहे। अंग्रेजों ने उन्हें जेल भेज दिया और फांसी की सज़ा दे दी। जेल में भी उन्होंने अंग्रेजों के अनेक अत्याचार सहे। जेल में रहते रहते ही उन्होंने चोरी छिपे अपनी आत्मकथा लिखी और अंग्रेजों से बचते बचाते जेल से बाहर भेजते रहे। उनके साथियों ने उसे प्रकाशित भी करवा दिया, छपवा दिया उन्होंने, ठीक है, उनके साथियों ने, किसके? बिस्मिल जी के। इसका नाम रखा गया निज जीवन की एक छटा, यानी कि निज मतलब अपने जीवन की एक छटा यानी दृश्य, ठीक है। इस पुस्तक ने अंग्रेजों के होश उड़ा दिए। लोगों में अंग्रेजों के विरुद्ध क्रोध और बढ़ गया। अंग्रेजों के खिलाफ लोगों का क्रोध जो है, गुस्सा जो है, वो और अधिक बढ़ गया। इस तरह इस आत्मकथा के कारण अंग्रेज बिस्मिल को फांसी देने के बाद भी उन्हें हरा ना सके। इस आत्मकथा के माध्यम से आज भी बिस्मिल हमारे मस्तिष्क में जीवित हैं। आज भी यह आत्मकथा लोगों को प्रेरित करती है, प्रेरणा देती है। क्या आप भी उनकी आत्मकथा को पढ़ना चाहते हैं? क्या कहा? हाँ, तो यहाँ प्रस्तुत है उसी आत्मकथा का एक अंश, ठीक है, यानी कि उसी आत्मकथा का एक अंश यानी कि हिस्सा, ठीक है।
लखनऊ कांग्रेस में जाने के लिए मेरी बड़ी इच्छा थी, ये बिस्मिल जी कह रहे हैं, ठीक है। दादी जी और पिताजी तो विरोध करते रहे, मना करते रहे, किंतु माता जी ने मुझे खर्च दे ही दिया। उसी समय शाहजहाँपुर में सेवा समिति का आरंभ हुआ था। मैं बड़े उत्साह के साथ सेवा समिति में सहयोग देता था। पिताजी और दादी जी को मेरे इस प्रकार के कार्य अच्छे न लगते थे, किंतु माता जी मेरा उत्साह भंग ना होने देती थी, यानी कि उनके उत्साह को कम नहीं होने देती थी, किसी भी प्रकार की बाधा नहीं आने देती थी, जिसके कारण उन्हें अक्सर पिताजी की डांट फट, फटकार तथा दंड सहना सहन करना पड़ता था। वास्तव में मेरी माताजी देवी हैं। मुझमें जो कुछ भी जीवन तथा साहस आया वह मेरी माताजी और गुरुदेव श्री सोमदेव जी की कृपाओं का ही परिणाम है, उनका ही फल है, ठीक है। परिणाम यानी कि नतीजा या फल। दादी जी और पिताजी मेरे विवाह के लिए बहुत अनुरोध करते थे कि विवाह करने की विवाह कर लें, कि बिस्मिल जी क्या कर लें, विवाह कर लें, यही कहते थे। कौन? उनकी दादी जी और पिताजी। किंतु माता जी यही कहती कि शिक्षा पा चुकने के बाद ही विवाह करना उचित होगा। लेकिन उनकी माता जी ने क्या कहा कि जब तुम अपनी पूरी शिक्षा कर लोगे उसके बाद ही विवाह करना सही रहेगा। माता जी के प्रोत्साहन तथा सद्व्यवहार ने मेरे जीवन में वह दृढ़ता उत्पन्न की कि किसी आपत्ति तथा संकट के आने पर भी मैंने अपने संकल्प को ना त्यागा। चाहे कि उनकी माता जी ने उनका बहुत साथ दिया, जिसी, जिसके कारण उनका जो संकल्प था वो और पक्का हो गया और कोई भी उनके कार्य में फिर बाधा नहीं आई और ना ही उन्होंने अपने संकल्प को त्यागा। एक समय मेरे पिताजी दीवानी मुकदमे में किसी पर दावा करके वकील से कह गए थे कि जो काम हो वह मुझसे करा ले। कुछ आवश्यकता पड़ने पर वकील साहब ने मुझे बुला भेजा और कहा कि मैं पिताजी के हस्ताक्षर यानी कि साइन जो है वकालतनामे पर कर दूं, उन कागजात पर कर दूं। मैंने तुरंत उत्तर दिया कि यह तो धर्म विरुद्ध होगा, इस प्रकार का पाप मैं कदापि नहीं कर सकता, यानी कभी नहीं कर सकता, कदापि यानी कभी भी, कभी नहीं, ठीक है। वकील साहब ने मुझे बहुत समझाया कि मुकदमा जो है खारिज हो जाएगा, कि अगर तुमने हस्ताक्षर नहीं किए तो ये मुकदमा क्या होगा, जो मुकदमा किया है पिताजी ने वो क्या हो जाएगा, खारिज हो जाएगा।
किंतु रद्द हो जाएगा, ठीक है। किंतु मुझ पर कुछ भी प्रभाव न हुआ, ना मैंने हस्ताक्षर किए। अपने जीवन में हमेशा सत्य का आचरण करता था, चाहे कुछ हो जाए सत्य बात कह देता था। ग्यारह वर्ष की उम्र में माताजी विवाह कर शाहजहाँपुर आई थी, बिस्मिल की माताजी, ठीक है। कौन सी उम्र में? ग्यारह वर्ष की उम्र में। उस समय वह नितांत अशिक्षित एक ग्रामीण कन्या के समान थी। नितांत यानी कि बिल्कुल अशिक्षित यानी कि पढ़ी लिखी नहीं थी, और क्या थी, एक ग्रामीण यानी गांव की कन्या के समान थी। शाहजहाँपुर आने के थोड़े दिनों बाद दादी जी ने अपनी छोटी बहन को बुला लिया। उन्होंने माता जी को गृह कार्य की शिक्षा दी, यानी घर के कामकाज सिखाए। थोड़े दिनों में माता जी ने घर के सब कामकाज को समझ लिया और भोजन आदि का ठीक ठीक प्रबंध करने लगी, यानी खाना बनाना सब सीख गई। मेरे जन्म होने के पाँच या सात वर्ष बाद उन्होंने हिंदी पढ़ना आरंभ किया। पढ़ने का शौक उन्हें खुद ही पैदा हुआ था। मोहल्ले की सखी सहेली जो घर पर आया करती थी, उन्हीं में जो शिक्षित थी, माता जी उनसे अक्षर बोध करती थी, यानी अक्षरों का ज्ञान प्राप्त करती थी। बोध यानी ज्ञान प्राप्त करना, ठीक है। इस प्रकार घर का सब काम कर चुकने के बाद जो कुछ समय मिल जाता उसमें पढ़ना लिखना करती थी, पढ़ पढ़ना और लिखना, ठीक है। परिश्रम के फल से थोड़े दिनों में ही वह देवनागरी पुस्तकों का अध्ययन करने लगी। देवनागरी का क्या अर्थ होता है? भारत की एक भाषा लिपि जिसमें हिंदी, संस्कृत, मराठी आदि भाषाएं जो हैं वो लिखी जाती हैं, ठीक है। मेरी बहनों को छोटी आयु में माता जी ही शिक्षा दिया करती थी। जब से मैंने आर्य समाज में प्रवेश किया, माता जी से खूब वार्तालाप होता, यानी खूब बातचीत होती थी। उस समय की अपेक्षा अब उनके विचार भी कुछ उदार हो गए थे, यानी कि पहले उनके विचार जो थे उसकी अपेक्षा अब क्या हो गया, उनके विचार और उदार हो गए थे, वो खुलकर बोलने लग गई थी, ठीक है। यदि मुझे ऐसी माता ना मिलती तो मैं भी अति साधारण मनुष्यों की भांति संसार चक्र में फंसकर जीवन निर्वाह करता। कि यदि मुझे ऐसी माता ना मिलती जो मेरे हर कदम पर मेरे साथ थी, तो मैं क्या करता, मैं भी साधारण मनुष्यों की तरह भांति उनकी तरह संसार चक्र में यानी कि शादी कर लेता। और फिर आपको पता ही है जब शादी हो जाती है तो घर गृहस्थी के चक्कर में ही फंसकर रह जाता है इंसान, है ना। तो यही बात वो यहाँ पर कह रहे हैं कि अगर मैं भी उन साधारण मनुष्यों की भांति संसार चक्र में फंसकर जीवन निर्वाह करता, यानी अपना जीवन जी रहा होता।
शिक्षादि के अतिरिक्त क्रांतिकारी जीवन में भी उन्होंने मेरी वैसी ही सहायता की जैसी मेजनी को उनकी माता ने की थी। मेजनी कौन है? ये इटली के गुप्त राष्ट्रवादी दल का सेनापति, जो इटली का मसीहा था, जिसने लोगों को एक सूत्र में बांधा था, ठीक है। उनकी माता जी ने भी उनका पूरा पूरा साथ दिया था, तो इसीलिए यहाँ पर उनका उदाहरण दिया गया है। माता जी का सबसे बड़ा आदेश मेरे लिए यही था कि किसी की प्राण हानि ना हो, यानी किसी के भी, तुम्हारे जो भी तुम काम करो उससे किसी के भी प्राणों को हानि नहीं होनी चाहिए, ठीक है। उनका कहना था कि अपने शत्रु को शत्रु को भी कभी प्राण दंड ना देना, कि अगर तुम्हारा कोई शत्रु है उसे भी कभी प्राण दंड ना देना, यानी उसको भी मृत्यु नहीं मिलनी चाहिए। उनके इस आदेश की पूर्ति के लिए मुझे मजबूरन दो एक बार अपनी प्रतिज्ञा भंग करनी पड़ी थी। जन्मदात्री जननी अपनी माता के बारे में कह रहे हैं कि इस जीवन में तो, यानी कि मुझे जन्म देने वाली माता, इस जीवन में तो तुम्हारा ऋण उतारने का प्रयत्न करने का भी अवसर ना मिला, कि तुमने जो मेरे लिए किया उसका जो भी ऋण है वो मैं उतार वो मैं उतार ही नहीं पाऊंगा, क्योंकि मुझे उसका अवसर ही नहीं मिला। इस जन्म में तो क्या, यदि मैं अगले अनेक जन्मों में भी सारे जीवन प्रयत्न करूं तो भी तुमसे ऋण नहीं हो सकता, तब भी तुम्हारे जो भी तुमने मेरे लिए किया है उनसे मैं ऋण मुक्त नहीं हो सकता। जिस प्रेम तथा दृढ़ता के साथ तुमने इस तुच्छ जीवन का सुधार किया है वह अवर्णनीय है, यानी कि उसका वर्णन ही नहीं किया जा सकता, उनका शब्दों में वर्णन ही नहीं किया जा सकता। मुझे जीवन की प्रत्येक घटना का स्मरण है, यानी याद है, स्मरण यानी याद, स्मरण है कि तुमने किस जिस प्रकार अपनी देववाणी का उपदेश करके मेरा सुधार किया, यानी कि अपनी माता की वाणी को किसके समान कह रहे हैं वो, देवों की वाणी के समान, ठीक है। तुम्हारी दया से ही मैं देश सेवा में संलग्न हो सका, यानी कि देश सेवा करने के लिए मैं प्रोत्साहित हो सका, प्रेरणा मिली उन्हें, ठीक है। धार्मिक जीवन में भी तुम्हारे ही प्रोत्साहन ने सहायता दी। जो कुछ शिक्षा मैंने ग्रहण की उसका भी श्रेय तुम्ही को है, यानी श्रेय यानी कि क्रेडिट। जिस मनोहर रूप से तुम मुझे उपदेश करती थी उसका स्मरण कर तुम्हारी मंगलमयी मूर्ति का ध्यान आ जाता है, यानी कि एकदम से उनका चेहरा सामने आ जाता है, किसका? उनकी माता जी का। और मस्तक जो है झुक जाता है और उनका सिर जो है अपनी माता के सामने झुक जाता है। तुम्हें यदि मुझे ताड़ना भी देनी हुई तो बड़े स्नेह से हर बात को समझा दिया। मतलब कि अगर कभी डांट फटकार भी देनी पड़ती तो तब भी वो बड़े प्यार से उसे उन्हें समझाती थी। यदि मैंने धृष्टतापूर्ण उत्तर दिया, यानी कई बार क्रोध में या गुस्से में अगर उत्तर भी दे देते थे बिस्मिल अपनी माता को, तो तुमने प्रेम भरे शब्दों में यही कहा कि तुम्हें जो अच्छा लगे वह करो, किंतु ऐसा करना ठीक नहीं, इसका परिणाम अच्छा ना होगा। जीवन दाती दात्री, तुमने इस शरीर को जन्म देकर केवल पान, पालन पोषण ही नहीं किया, बल्कि आत्मिक, धार्मिक और सामाजिक उन्नति में भी तुम्हें मेरी सदैव सहायक रही। यानी कि उनका हर तरह का विकास में उनकी माता जी ने उनका साथ दिया, चाहे वो आत्मिक विकास हो, धार्मिक विकास हो, चाहे सामाजिक विकास हो। जन्म जन्म जन्मांतर परमात्मा ऐसी ही माता दे, यानी कि हर जन्म में बिस्मिल जी चाहते हैं कि भगवान मुझे ऐसी ही माँ दे। महान से महान संकट में भी तुमने मुझे अधीर नहीं होने दिया, यानी कि मुझे धैर्य नहीं खोने दिया। सदैव अपनी प्रेम भरी वाणी को सुनाते हुए मुझे सांत्वना देती रही। सांत्वना का क्या अर्थ होता है? तसल्ली देना, ढांढस बांधना, ठीक है। तुम्हारी दया की छाया में मैंने अपने जीवन भर में कोई कष्ट अनुभव नहीं किया, यानी कि जब तक माता का साया था मेरे साथ, जब तक माता मेरे साथ थी, मतलब हर कदम में उनके साथ थी, तो उन्हें किसी भी तरह का कष्ट नहीं भोगना पड़ा, किसी भी तरह का दुख अनुभव ही नहीं हुआ उन्हें। इस संसार में मेरी किसी भी भोग विलास तथा ऐश्वर्य की इच्छा नहीं है, यानी उन्हें किसी भी तरह के भोग विलास यानी कि धन दौलत जो भी मतलब वो जीवन में आवश्यक वस्तुएं होती हैं, किसी भी तरह की उनको इच्छा नहीं थी। केवल एक इच्छा है कि वह यह कि एक बार श्रद्धापूर्वक तुम्हारे चरणों की सेवा करके अपने जीवन को सफल बना लेता। क्या है उनकी इच्छा? कि वह एक बार अपनी माता के चरणों की सेवा करके अपने जीवन को सफल बना सकें। किंतु यह इच्छा पूर्ण होती नहीं दिखाई देती और तुम्हें मेरी मृत्यु की दुख भरी खबर सुनाई जाएगी, क्योंकि वो जेल में है और वो जेल में ही अपनी आत्मकथा लिख रहे हैं और क्या कह रहे हैं कि तुम्हें मेरी मृत्यु की दुख भरी खबर सुनाई जाएगी। माँ, मुझे विश्वास है कि तुम यह समझकर धैर्य धारण करोगी कि तुम्हारा पुत्र माताओं की गो माता या भारत माता की सेवा में अपने जीवन को बलि देवी की भेंट कर गया और उसने तुम्हारी कोख कलंकित ना की।
अपनी प्रतिज्ञा पर दृढ़ रहा। क्या कह रहे हैं वो बिस्मिल जी यहाँ पर कि मुझे विश्वास है कि जब तुम्हें मेरी मृत्यु की खबर मिलेगी तो तुम अपना धैर्य नहीं खोओगी और तुम मुझ पर गर्व करोगे कि मेरे बेटा जो है वो अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए, अपने देश की रक्षा के लिए बलिदान हो गया और उसने अब तुम्हारी कोख की लाज रख ली। जब स्वाधीन भारत का इतिहास लिखा जाएगा तो उसके किसी पृष्ठ पर, यानी उसके किसी पेज पर उज्जवल अक्षरों में तुम्हारा भी नाम लिखा जाएगा। गुरु गोविंद सिंह जी की धर्म पत्नी ने जब अपने पुत्रों की मृत्यु की खबर सुनी तो बहुत प्रसन्न हुई थी और गुरु के नाम पर धर्म रक्षा रक्षार्थ अपने पुत्रों के बलिदान पर मिठाई बांटी थी। यानी गुरु गोविंद सिंह कौन थे? वो सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे और उन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी कि जब उनकी धर्मपत्नी को अपने पुत्रों की मृत्यु की खबर मिली तो वो बहुत प्रसन्न हुई थी कि उनके बच्चों ने धर्म की रक्षा के लिए अपना बलिदान दे दिया और उन्होंने इसी खुशी में मिठाई बांटी थी। जन्मदात्री वर दो कि अंतिम समय भी मेरा हृदय किसी प्रकार विचलित ना हो, कि मेरे अंत समय में भी, मृत्यु के समय भी मेरा जो हृदय है वो किसी भी प्रकार विचलित ना हो, बेचैन ना हो। और तुम्हारे चरण कमलों को प्रणाम कर मैं परमात्मा का स्मरण करता हुआ शरीर त्याग करूं। कि तुम्हारे चरणों का ध्यान करते हुए, उन्हें प्रणाम करते हुए और परमात्मा का, परमात्मा को याद करते हुए मैं इस शरीर को त्याग दूं। यहाँ पर राम प्रसाद बिस्मिल जी का छोटा सा परिचय दिया गया है, आइए इसे भी देखते हैं। भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अनेक क्रांतिकारी वीरों ने अपना बलिदान दिया। सरफरोशी की तमन्ना जैसा तराना लिखने वाले राम प्रसाद बिस्मिल भी उन्हीं क्रांतिकारियों में से एक थे। मात्र तीस वर्ष की आयु में अंग्रेज सरकार द्वारा उन्हें फांसी पर लटका दिया गया। असाधारण प्रतिभा के धनी राम प्रसाद बिस्मिल एक अच्छे कवि और लेखक भी थे। उन्होंने अनेक पुस्तकें लिखी जिनमें उनकी आत्मकथा काफ़ी चर्चित रही, लोकप्रिय रही। मेरी माँ उनकी आत्मकथा का ही एक अंश है। यहाँ पर उनकी जन्म तिथि दी गई है और यहाँ पर उनकी मृत्यु तिथि भी दी गई है कि जन्म कब हुआ उनका अठारह सौ सत्तानवे में और मृत्यु हुई उनकी उन्नीस सौ सत्ताईस में। तो उनका जीवन काल अठारह सौ सत्तानवे से लेकर उन्नीस सौ सत्ताईस तक रहा। आशा करती हूँ आपको यह पाठ अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगली वीडियो में हम इसी पाठ के प्रश्न उत्तर करेंगे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।